हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का मेरे YouTube channel maths by Jitendra Kumar में स्वागत है। आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, chapter number four, linear differential equations with constant coefficients. इससे जो पहले चैप्टर हैं थ्री चैप्टर, वो सभी कंप्लीट हो गए हैं एप्लीकेशन पे। और एप्लीकेशन हमारा Pcm guru, एप्लीकेशन का नाम हमारे Pcm guru, ठीक है। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा या इसको सीधा जाके प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो जिसको भी Bsc 2nd year का कंप्लीट कोर्स लेना हो तो वो फीस जो होती है मात्र बारह सौ रुपये पर बुक होती है, बारह सौ रुपये पर बुक, ठीक है। तो जिसको भी ये कोर्स परचेज करना हो तो वो इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके nine six nine zero two two four four eight eight, ठीक है। तो जो इससे पहले सभी वीडियो हैं वो एप्लीकेशन पे अवेलेबल हैं, तो वो देख सकते हैं, ठीक है। तो जिसको भी ये कोर्स परचेज़ करना हो वो इस नंबर पर व्हाट्सअप मैसेज करके ये कोर्स परचेज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम नया चैप्टर स्टार्ट करते हैं, चैप्टर नंबर फोर। तो इसके बारे में चलिए समझ लीजिए थोड़ा सा। लीनियर, जैसे कि चैप्टर का नाम है हमारे linear differential equation with constant coefficient. Linear का मतलब होता है रेखीय, ठीक है। तो लीनियर इक्वेशन पहले समझिए, लीनियर इक्वेशन क्या होती है, रेखीय समीकरण क्या होते हैं, पहले रेखीय समीकरण समझिए। जैसे मान लिया हम लिखते हैं, मैंने कोई इक्वेशन लिख दिया x प्लस वाई बराबर मान लिया फाइव लिख दिया, तो ये देखिए लीनियर है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे जो वेरिएबल, दो वेरिएबल हैं x और y, तो यहाँ पे जो इनकी पावर है, इसकी पावर है एक एक पावर है। और तुम्हें मालूम होगा जब एक्स वाई में एक घातीय समीकरण होता है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, स्ट्रेट लाइन, सरल रेखा को निरूपित करता है। तो ये जो ये जो इक्वेशन है, ये इक्वेशन कैसा होगा, ये लीनियर होगा। तो लीनियर क्यों होगा, क्योंकि इसमें x और y की डिग्री कितनी है, वन है। यदि हम इसका ग्राफ बनाएंगे, यदि हम इसका ग्राफ बनाएंगे x प्लस वाई बराबर फाइव का ग्राफ बनाएंगे, तो इसके ग्राफ बनाने के लिए हमें कितने पॉइंटों की आवश्यकता होगी, दो पॉइंटों की आवश्यकता होगी, ठीक है। तो दो पॉइंट देखिए क्या क्या आ जाएंगे इसके, तो दो पॉइंट देखिए क्या क्या आ जाएंगे इसके। यदि ये क्या है, कोई भी एक स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन को खींचने के लिए मिनिमम दो पॉइंटों की तो आवश्यकता होगी, दो पॉइंट कोई से भी निकाल सकते हैं। चलिए हमने इसमें यदि y बराबर कितना रखा जीरो, तो x इक्वल टू फाइव आ जाएगा, तो एक पॉइंट कितना आ जाएगा फाइव जीरो। एक बार चलिए हमने x को जीरो रख दिया तो y बराबर क्या जाएगा फाइव, दूसरा पॉइंट कितना आ जाएगा जीरो फाइव। और कोई भी पॉइंट निकाल सकते हैं इसमें। भाई मान लिया हमने x बराबर वन रख दिया, x बराबर वन रख दिया तो y इक्वल टू फोर, ठीक है। तो यहाँ से इन्फिनिटी पॉइंट निकाल सकते हैं इससे।
इससे कितने पॉइंट निकाल सकते हैं, इन्फिनिटी पॉइंट निकाल सकते हैं। चलिए हमने ये दो पॉइंट निकाल लिए, ठीक है। तो दो पॉइंट देखिए ग्राफ पे कहाँ कहाँ जाएंगे, हमें फाइव जीरो लेना, तो यहाँ हमने one two three four five, तो ये पॉइंट कितना ले लिया, फाइव जीरो जीरो फाइव ऊपर जाएगा, one two three four five, तो ये कितना आ जाएगा, जीरो फाइव जीरो फाइव। तो मैं ये बात अभी तुम्हें लीनियर के बारे में थोड़ा सा समझा रहा हूँ, ठीक है ना। तो ये इन दोनों पॉइंटों को मिलाते हुए एक लाइन खींच दीजिए, ठीक है। इन दोनों पॉइंटों को मिलाते हुए एक लाइन खींच दीजिए, स्ट्रेट लाइन खींच दीजिए। तो ये किसको रिप्रेजेंट करती है, ये जो x plus y equal to five एक रेखा को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो ये जो है, ये जो इक्वेशन है कैसा होगा, ये लीनियर होगा, ठीक है। तो लीनियर कब होता है, वैसे तुम्हें मालूम होगा ये एक्स वाई में एक घातीय समीकरण एक सरल रेखा को निरूपित करता है, ठीक है। तो एक्स वाई में कितने डिग्री का इक्वेशन, वन डिग्री का इक्वेशन किसको रिप्रेजेंट करता है, एक स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करता है। तो लीनियर का मतलब समझिए, लीनियर का मतलब क्या, रेखीय और रेखीय, ठीक है। तो लीनियर Differential इक्वेशन, तो लीनियर Differential इक्वेशन क्या होगी, लीनियर Differential इक्वेशन के लिए जैसे मान लिया हमारे पास कोई फंक्शन है y equal to f x, कोई फंक्शन है, तो या कोई एग्जाम्पल ले लिया हमने, इसका एग्जाम्पल हमने ये ले लिया y equal to x square plus five x plus two ले लिया ये। तो इसके अंदर कितने वेरिएबल हैं, दो वेरिएबल हैं। Y बराबर x square plus five x plus two के अंदर कितने वेरिएबल हैं, दो वेरिएबल हैं। तो दोनों वेरिएबल अलग अलग वेरिएबल हैं ये। तो बता दीजिए ये वेरिएबल क्या क्या वेरिएबल हैं ये, ठीक है। तो दोनों अलग अलग वेरिएबल है, x अलग है और y अलग है। तो x बताइए किस तरह का वेरिएबल है और y बताइए ये किस तरह का वेरिएबल है, ठीक है। देखो जैसे हम मान लिया इसमें x की जगह कुछ भी रखें, x बराबर सपोज हमने जीरो रखा, x बराबर जीरो रखेंगे तो y बताइए कितना आएगा, y बराबर टू आएगा। चलिए हमने x इक्वल टू वन रख दिया, इसमें x इक्वल टू वन रख दिया तो y बताना कितना आएगा, वन यहाँ रखेंगे, ठीक है, पाँच और एक छः और दो आठ, तो y बराबर कितना आएगा, आठ। तो हम x की वैल्यू अपनी मनमर्जी से कुछ भी रख रहे हैं, ठीक है। भाई दो वेरिएबल हैं यहाँ, एक तो x वेरिएबल है और एक y वेरिएबल है। तो x जो वेरिएबल है मन मर्जी से अपनी कुछ भी रख रही है, तो x कैसा हुआ इसमें, मन मर्जी का, और मन मर्जी का जो, ठीक है, वेरिएबल होता है वो कैसा होता है, स्वतंत्र होता है, स्वतंत्र यानी कि इंडिपेंडेंट। तो इसमें x कैसा वेरिएबल है, स्वतंत्र चर है, वेरिएबल यानी कि चर, तो x कैसा चर है इसमें, स्वतंत्र, और y कैसा है, परतंत्र, परतंत्र यानी कि डिपेंडेंट, ठीक है। तो भाई ये कोई हमारे पास फंक्शन है, यहाँ y किसका फंक्शन है, ये x का फंक्शन है। तो यहाँ पे हमारे पास कितने वेरिएबल हैं, दो वेरिएबल हैं, x है और y है। तो x कैसा है इसमें, x कैसा है, निर्भर करता है, x निर्भर करता है किस पे, y पर निर्भर करता है, ठीक है।
आ, वो y जो निर्भर करता है किस पे निर्भर करता है, x पे। तो y कैसा हो गया, डिपेंडेंट। डिपेंड किस पे है, x पे डिपेंड है। तो x तो इसमें इंडिपेंडेंट वेरिएबल है और y कैसा है इसमें डिपेंडेंट वेरिएबल है, निर्भर करता है। किस पर निर्भर करता है ये, x पर निर्भर करता है, ठीक है। तो दो वेरिएबल थे हमारे, ठीक है, इसमें x और y। तो x कैसा वेरिएबल है इसके अंदर, x कैसा वेरिएबल है इसके अंदर, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, और ये कैसा है हमारा डिपेंडेंट वेरिएबल। Y किस पर डिपेंड करता है, x पर डिपेंड करता है, ठीक है। यदि इसके डेरिवेटिव की बात करें, इसका डेरिवेटिव यानी कि अवकल गुणांक, हिंदी में कहते हैं क्या इसको हम, अवकल गुणांक। तो d y by d x किसके बराबर जाएगा, यहाँ से टू एक्स प्लस कितना आ जाएगा, फाइव। तो कोई भी जो डिफरेंशियल इक्वेशन हो, ठीक है, कोई भी डिफरेंशियल लीनियर Differential इक्वेशन मैं समझा रहा अभी तुम्हें। तो लीनियर Differential इक्वेशन क्या होती है भाई, कोई भी हमारे पास डिफरेंशियल इक्वेशन हो, यदि उसमें डिपेंडेंट वेरिएबल और डिपेंडेंट वेरिएबल के डेरिवेटिव की पावर इक्वेशन के अंदर एक हो, तो वो कैसी इक्वेशन कहलाती है हमारी, लीनियर Differential इक्वेशन। इन्होंने आगे भी कहा विद कांस्टेंट कोफिशिएंट। तो linear Differential equation with constant coefficient क्या होती है, मान लिया मैंने कोई आ, ये कोई क्वेश्चन ले लिया मैंने, मान लिया ये ले लिया, चलिए d n y upon d x n plus a one d n minus one y upon d x n minus one plus a two d n minus one y upon n minus two d x n minus two plus dot dot plus dot dot, और आखिरी में ले लिया कितना, ए वन वाई बराबर, मान लिया कोई पी ले लिया, पी कोई एक्स का फंक्शन है। तो ये मैंने कोई एक डिफरेंशियल इक्वेशन लिखी, ये कोई डिफरेंशियल इक्वेशन लिखी, पी क्यू कुछ भी मान लीजिए इसको, क्यू मान सकते हैं, पी मान लो, क्यू मान लो, चलो क्यू क्यू मान लिया, ठीक है। तो ये कोई हमारे पास डिफरेंशियल इक्वेशन है। तो डिफरेंशियल इक्वेशन ये बताइए कितने ऑर्डर की डिफरेंशियल इक्वेशन है ये। तो इसमें देखिए सबसे ज़्यादा बार डिफरेंशिएशन कितनी बार हो रहा, एन बार डिफरेंशिएशन हो रहा, तो इसका ऑर्डर कितना, एन ऑर्डर है। कितना ऑर्डर है इसका, एन ऑर्डर है, क्योंकि सबसे ज़्यादा बार डिफरेंशिएशन एन बार हो रहा, तो इसका ऑर्डर कितना, इसका ऑर्डर कितना, ठीक है, एन ऑर्डर है। और यदि इसकी डिग्री की बात करें, डिग्री की बात करें तो इसकी पावर देखिए कितनी है, वन है। तो इसकी जो डेरिवेटिव हैं, ठीक है, इसके जो डेरिवेटिव हैं, किसके डेरिवेटिव, वाई, वाई, वाई कैसा वेरिएबल, डिपेंडेंट वेरिएबल। तो जिस इक्वेशन के अंदर डिपेंडेंट वेरिएबल और डिपेंडेंट वेरिएबल के क्या डेरिवेटिव की डिग्री वन हो तो वह Differential Equation क्या कहलाता है, लीनियर Differential Equation। और इन्होंने आगे भी कहा विद कांस्टेंट कोफिशिएंट, जिनके गुणांक कैसे हों, कांस्टेंट, जैसे ए वन ए टू आ गया, कोई ए थ्री आ गया, ए एन आ गया, तो ये सब क्या है इसके अंदर, इनके कोफिशिएंट है, इनके कोफिशिएंट कैसे हैं, ये कांस्टेंट हैं। तो इस Differential Equation को हम क्या कहते हैं, linear Differential Equation with constant coefficient कहते हैं। ठीक है, तो ये बात तुम्हें समझ में आई होगी। चलिए अब इनकी कुछ डेफिनेशंस लिखते हैं। ठीक है, डेफिनेशन चलिए पहले लिखेंगे हम किसकी, लीनियर Differential Equation। समझिए क्या होती है, पहले मैं डेफिनेशन लिखवाऊंगा लीनियर Differential Equation की, फिर linear Differential Equation with constant coefficient. तो पहले देखिए तुम लीनियर Differential Equation की डेफिनेशन देखिए। चलिए तो डेफिनेशन समझिए, अब लीनियर Differential Equation की डेफिनेशन समझिए। वैसे इससे पहले भी लीनियर Differential Equation आई, ठीक है, इससे पहले एक लीनियर Differential Equation आई जो क्या थी, d y by d x plus p y equal to q. ये भी तो कैसी इक्वेशन थी, लीनियर Differential Equation थी। ठीक है, पर ये linear Differential Equation first order and first degree की थी। ये जो Differential Equation उन्होंने पढ़ी, लीनियर, लीनियर फॉर्म बोलते थे हम इसको, d y by d x plus p y equal to q, जहाँ पी और क्यू किसके फंक्शन थे, एक्स के फंक्शन थे। तो ये भी लीनियर Differential Equation थी, पर वहाँ पे जो ये लीनियर Differential Equation थी first order and first degree की थी। ठीक है, तो लीनियर के लिए जो डेरिवेटिव है या डिपेंडेंट वेरिएबल है तो उनकी पावर कितनी होनी चाहिए, वन होनी चाहिए, तभी वो क्या कहलाएगा, लीनियर। जैसे कि हम रेखा का समीकरण पढ़ते हैं, ठीक है, एक्स वाई में एक घात की समीकरण किसको रिप्रेजेंट करता है, एक सरल रेखा को निरूपित करता है, ठीक है, रिप्रेजेंट करता है। तो ऐसे ही यहाँ लीनियर देखिए, लीनियर Differential Equation, जरा डेफिनेशन समझिए। लीनियर Differential Equation क्या होती है, a linear Differential Equation is an equation in which, जिसमें the dependent variable and its derivative, और उसके क्या डेरिवेटिव, एक तो क्या डिपेंडेंट वेरिएबल, एक तो क्या डिपेंडेंट वेरिएबल, डिपेंडेंट वेरिएबल कौन, भाई मैंने तुम्हें कोई फंक्शन बताया, y बराबर कोई हमारे पास फंक्शन है एफ एक्स, y बराबर क्या फंक्शन है हमारे पास एफ एक्स, या हमने इसका कोई एग्जांपल ले लिया y बराबर क्या x cube plus two x plus five, तो इसके अंदर कितने वेरिएबल हैं, दो वेरिएबल हैं। ठीक है, x तो कैसा है इंडिपेंडेंट वेरिएबल, और y कैसा है, y कैसा है हमारा डिपेंडेंट वेरिएबल। ठीक है, ज़रा एक बात और बताइए तुम, अभी परिभाषा से पहले मैं तुम्हें ये बताऊं, भाई यदि हमारे पास कोई फंक्शन है, ये फंक्शन है x square plus y square बराबर a square, x square plus y square बराबर ए स्क्वायर या चार स्क्वायर पाँच स्क्वायर कुछ भी कह दीजिए, पाँच स्क्वायर कह दिया चलिए हमने, ठीक है। तो ये बताइए ये किसका फंक्शन है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कुछ भी मालूम नहीं हो रहा, ना तो ये पता लग रहा वाई एक्स का फंक्शन है, ना ये यहाँ पे पता लग रहा एक्स वाई का फंक्शन है। तो ऐसे फंक्शन को कोई बताइए क्या बोलते हैं, ऐसे फंक्शन को क्या बोलते हैं, ठीक है। मैं ही बताता हूँ, चलिए। ऐसे फंक्शन को हम बोलते हैं इम्प्लिसिट फंक्शन, ठीक है। ये ट्वेल्थ में तुमने पढ़ा भी होगा इम्प्लिसिट फंक्शन। इम्प्लिसिट फंक्शन को हिंदी में कहते हैं अस्पष्ट फलन। अस्पष्ट क्यों बोलते हैं इसको? अस्पष्ट इसलिए बोलते हैं क्योंकि ना तो ये मालूम हो रहा एक्स वाई का फंक्शन है, ना ये पता लग रहा कि वाई एक्स का फंक्शन है, ठीक है। तो ये बात अस्पष्ट है, स्पष्ट नहीं है ये बात, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं क्या, अस्पष्ट फलन बोलते हैं। इंग्लिश में क्या बोलते हैं हम इसको, इम्प्लिसिट फंक्शन बोलते हैं, ठीक है। तो हाँ तुम, हाँ मैं ये डेफिनेशन बता रहा था लीनियर Differential Equation की। तो a linear Differential Equation is an equation, एक लीनियर Differential Equation एक इक्वेशन होती है इन विच, जिसमें the dependent variable, dependent variable कौन, y एंड इट्स डेरिवेटिव, इसका derivative d y by d x कह दीजिए या d two y by d x square कह दीजिए, appear only in the first degree, केवल उसमें कितने डिग्री हो, फर्स्ट डिग्री हो, ठीक है। तो ए लीनियर Differential Equation कोई इक्वेशन होता है जिसमें डिपेंडेंट वेरिएबल और उसका क्या डेरिवेटिव की केवल कितने डिग्री हो, केवल फर्स्ट डिग्री हो, एक डिग्री हो, तो उसी को ही हम क्या बोलते हैं, लीनियर Differential Equation बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए linear Differential Equation with constant coefficients, जैसे कि हमारे चैप्टर का नाम है linear Differential Equation with constant coefficients, तो समझिए जरा इसको। A linear differential equation of order n of the form d n y upon d x n plus a one d n minus one y बटे d x n minus one plus a two d n minus two y बटे d x n minus two plus dot dot a n minus one d y by d x plus a n y बराबर क्यू, वेयर जहाँ a one a two, a one a two, a n, a n minus one, a n are कैसे हैं, ये सभी कांस्टेंट हैं, and q is a function of x, और क्यू किसका फंक्शन है यहाँ पे, एक्स का फंक्शन है, is called linear Differential Equation with constant coefficients. तो ये जो इक्वेशन है हमारा, ठीक है, यहाँ पे देखिए इसका ऑर्डर तो एन है। ऑर्डर एन क्यों है? क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा बार डिफ्रेंशिएशन कितनी बार हो रहा, एन बार हो रहा, तो एन बार हो रहा तो इसीलिए इसका ऑर्डर कितना होगा, एन होगा। और उसकी पावर देखिए, डिग्री देखिए, तो इसकी पावर देखना, इसकी पावर एक है, ठीक है। हर जगह कोई भी डेरिवेटिव हो या डिपेंडेंट वेरिएबल हो, सभी की पावर कितनी है, एक पावर है, तो इसीलिए इसकी डिग्री एक है, ठीक है, इसकी डिग्री एक है तो इसीलिए कैसा है, ये लीनियर है। और इनके जो कोफिशिएंट्स हैं वो कैसे हैं, कांस्टेंट हैं, तो इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, इसीलिए क्या बोलते हैं इसको, Linear differential equation with constant coefficient बोलते हैं, जहाँ a one a two dot dot a n सब क्या है, कांस्टेंट, और क्यू किसका फंक्शन है, ये एक्स का फंक्शन है, is called linear differential equation with constant coefficients. ठीक है, बात आई समझ में। और देखो जैसे d upon d x है, d upon d x को हम डिनोट करते हैं डी से, d upon d x को डिनोट करते हैं किससे, डी से। D two upon d x square को डिनोट करते हैं हम डी स्क्वायर से। चलिए ऊपर लिखवा देता हूँ, पहले तुम इस डेफिनेशन को नोट कर लीजिए, इन डेफिनेशन को नोट कर लीजिए। ठीक है, इनको किससे डिनोट करते हैं, इसको मिटा के मैं ऊपर लिख दूंगा, तो जल्दी से सभी ये डेफिनेशन नोट करिए। चलिए आगे देखिए, जो ऑपरेटर्स हैं इसके आगे लिखना दी ऑपरेटर्स, दी ऑपरेटर्स कौन कौन, d upon d x, d two upon d x square, d cube बटे d x cube dot dot d n बटे d x n, denoted by, ठीक है, डिनोटेड बाई किसे डिनोट करते हैं इनको, d, d square, d cube dot dot d n respectively. ठीक है, तो इनसे इनको डिनोट करते हैं, इन ऑपरेटर को, डी अपॉन डी एक्स को तो किससे, डी से डिनोट करते हैं, दो बार डिफरेंशिएशन को डी स्क्वायर से। ठीक है, यहाँ पे इसको इक्वेशन वन मान लेना, यहाँ जो मैंने लिखी थी बराबर क्योंकि इसे इक्वेशन क्या मान लेना, फर्स्ट। ठीक है, तो वहाँ बताइए इक्वेशन फर्स्ट से क्या जाएगा, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट से क्या जाएगा, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट से बोलिए क्या जाएगा, एन बार डिफरेंशिएशन था तो डी एन वाई आ जाएगा, प्लस क्या था, ए वन था, फिर यहाँ एन माइनस वन बार था तो इसको d n minus one into y लिख देंगे, प्लस कितना था a two d n minus d n minus two, ठीक है, d n minus two into में वाई आ जाएगा, प्लस डॉट डॉट लास्ट में कितना ए एन इंटू वाई, और इससे पहले भी लिखना हो तो इससे पहले क्या था, चलिए इससे पहले वाला भी लिख दीजिए, a n minus one, a n minus one d y किसके बराबर है, ये क्यू के बराबर है। किसके बराबर था ये, क्यू के। सारे में वाई कॉमन ले लीजिए तो देखिए क्या बन जाएगा, और इसको हम क्या लिख सकते हैं, वो इसको हम लिख सकते हैं d n plus a n d n minus one plus a two d n minus two plus dot dot a n minus one d plus कितना ए एन इक्वल टू वो इंटू वाई इक्वल टू कितना क्यू।
ये हमारी इक्वेशन मान लिया, इक्वेशन आ गई हमारी सेकंड। ठीक है, तो इस इक्वेशन का जो जनरल सॉल्यूशन होता है, the general solution of equation second, ठीक है, the general solution, general solution of equation second, second का जनरल सॉल्यूशन y बराबर होता है C F plus P I. C F मतलब कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन, पी आई मतलब पर्टिकुलर इंटीग्रल। तो ये अब हम सीखेंगे कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन कैसे निकालते हैं और पर्टिकुलर इंटीग्रल कैसे निकालते हैं। ठीक है, तो इसको नोट करिए। इसके बाद हम कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन निकालना सीखेंगे। ठीक है, चलिए तो इसके बाद डिटर्मिनेशन ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन, हमें डिटर्मिनेशन यानी कि ज्ञात करना किसको, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन यानी कि किसको, शॉर्टकट में क्या बोलते हैं हम इसको, सी एफ बोलते हैं। ठीक है, तो जो हमें इक्वेशन दी हुई थी बराबर वो क्यू करके इस तरह की इक्वेशन थी, तो क्यू से बराबर वाले पहले वाले को सारे को जीरो के बराबर मान लेते हैं। लेट हमने मान लिया D n plus A one D n minus one plus A two D की power n minus two plus dot dot A n, बाहर कितना ले लिया वाई बराबर जीरो। ठीक है, तो ये देखिए कितने डिग्री की कोई भी इक्वेशन है, ये एन डिग्री की इक्वेशन है भाई, सबसे ज़्यादा है डी की पावर कितनी एन, तो इसके कितने रूट्स हो सकते हैं अलग अलग, इसके एन रूट्स हो सकते हैं। तो दिस इज इक्विवेलेंट टू, हमने मान लिया, मान लिया ये इसके बराबर है भाई, पहला रूट कितना आ गया इसका डी माइनस एम वन, दूसरा रूट क्या आ गया डी माइनस एम टू, ऐसी डी माइनस एम थ्री आ गया यहाँ, dot dot D minus M n into y बराबर जीरो। तो हमने क्या करा, इनके फैक्टर कर लिए अलग अलग। भाई कितने डिग्री की इक्वेशन है वो एन डिग्री की, तो कितने फैक्टर इसके अलग अलग आ जाएंगे, एन फैक्टर इसके अलग अलग आ जाएंगे। ठीक है, फोर ऑक्सिलरी इक्वेशन। तो इसके बाद हम इसकी ऑक्सिलरी इक्वेशन निकालते हैं। तो ऑक्सिलरी इक्वेशन के लिए putting d equal to m, तो डी की जगह कितना रखते हैं हम, एम रखते हैं, तो वी गेट क्या प्राप्त हो जाएगा, देखिए डी की जगह एम रख दीजिए, m minus m one, m minus m two, यहाँ पे कोई मान लिया डी माइनस एम थ्री था यहाँ, ठीक है, डी माइनस कितना m three dot dot dot, हाँ तो m minus m three dot dot m minus m n into y बराबर ज़ीरो। तो ये यहाँ से एम की वैल्यू हम निकाल लेंगे, तो एम की वैल्यू कितनी मिलेगी यहाँ से, एन मिलेगी, कौन कौन सी मिलेंगी, it will give in general n roots. तो कितने रूट्स देगा ये, कितने मूल देगा, कितने मूल होंगे यहाँ पे, ठीक है, एन रूट्स देगा। से क्या क्या मान लिए, पहला रूट्स कितना एम वन, फिर यहाँ से क्या मिलेगा एम टू, और वहाँ से कितना m three dot dot M N. तो ये इसके हमें क्या मिल गए, रूट्स मिल गए। हमने जो ऑक्सिलरी इक्वेशन थी ये, ठीक है, ये हमने इसकी ऑक्सिलरी इक्वेशन निकाल ली। तो ऑक्सिलरी इक्वेशन कैसे निकालते हैं, डी की जगह क्या रख देते हैं, एम रख देते हैं। तो ये क्या निकल जाएगी हमारी ऑक्सिलरी इक्वेशन। इसको सोल्व करके कितने रूट्स निकल गए इसके, एन रूट्स निकल गए। अब इसके बाद इसमें कुछ केस बनेंगे, तो ये रूट्स हमारे डिफरेंट हो सकते हैं, कुछ रूट्स इक्वल हो सकते हैं या कॉम्प्लेक्स हो सकते हैं या इरेशनल रूट्स हो सकते हैं। तो इसके कुछ केस बनेंगे, ठीक है, तो वे केस समझिए इसके बाद। तो पहले इनको नोट कर लीजिए, इसके बाद इसके चार केसेस बनेंगे, तो वो केस समझना, इसको नोट कर लीजिए पहले। तो चलिए केस फर्स्ट देखिए। If all roots of auxiliary equation, auxiliary equation को शॉर्टकट में लिखते हैं ए ई आर डिस्टिंक्ट, ठीक है, यदि सारे जो रूट्स हैं ऑफ किसके, ऑक्सिलरी इक्वेशन के, आर डिस्टिंक्ट, डिस्टिंक्ट माने होते हैं भिन्न भिन्न, भिन्न भिन्न माने अलग अलग, ठीक है। तो यदि जो ऑक्सिलरी इक्वेशन हमारे पास है उसके सारे रूट्स कैसे हों, डिस्टिंक्ट हो, भिन्न भिन्न हो, अलग अलग हों, तो if the roots M one, M two, M three, ठीक है, dot dot M N are all distinct, ये उसके रूट्स हैं, किसके रूट्स हैं ये, ऑक्सिलरी इक्वेशन के रूट्स हैं, M one, M two, M three dot dot M N, और ये सारे कैसे हैं, अलग अलग हैं, ठीक है। तो उस कंडीशन में देन, तब सी एफ किसके बराबर होता है, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन किसके बराबर होता है, सी वन ई की पावर एम वन एक्स, याद रखना ये केसेस। तो सी एफ कितना होता है, सी वन ई की power M one x plus C two e की power M two x plus C three e की power M three x plus dot dot plus C N E की पावर ई की पावर एम एन एक्स। तो यदि जो हमारे पास क्या है ऑक्सिलरी इक्वेशन है, उसके हमने रूट्स निकाल लिए, रूट्स सारे कैसे गए आए, सारे अलग अलग रूट्स आए, और जब भी ये सारे रूट्स कैसे होंगे, अलग अलग होंगे, तो हमारा कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन क्या होगा, सी वन ई की power M one x plus C two e की power M two x plus C three e की power M three x plus dot dot C N plus e की पावर एम एन एक्स, ठीक है। केस नंबर सेकंड देखिए अब, ठीक है, सेकंड केस में रूट्स कैसे हो सकते हैं, इक्वल हो सकते हैं, एक समान हो सकते हैं। तो यही कहा इन्होंने, auxiliary equation having equal roots. तो ऑक्सिलरी इक्वेशन जो रूट्स रखती होगी, कैसे रूट्स रखती होगी, इक्वल रूट्स रखती होगी। तो उस कंडीशन में देखिए, if two roots are equal, यदि दो रूट्स कैसे हैं, इक्वल हैं, से कह सकते हैं एम वन किसके बराबर है, एम टू के, कि उस ऑक्सिलरी इक्वेशन के दो रूट्स कैसे आ गए, इक्वल आ गए, कौन कौन, एम वन बराबर किसके आ गया, एम टू के। तो उस कंडीशन में सी एफ देखिए किसके बराबर होता है, तो कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन होता है c one plus c two x into e की पावर एम वन एक्स, तो ये चेंज हो जाएगा c one plus c two x e की पावर कितना एम वन एक्स प्लस आगे ऐसे ही आ जाएंगे, बाकी तो सब भिन्न भिन्न हैं, बाकी जो रूट्स हैं दो सेम है, दो के लिए ये आ गया, प्लस कितना सी थ्री ई की power m three x plus dot dot c n e की पावर एम एन एक्स। ठीक है, तो ऐसे भी हो सकता है यदि कितने रूट्स, थ्री रूट्स कैसे हो जाएं, इक्वल हो जाएं। यदि ऑक्सिलरी इक्वेशन के थ्री रूट्स इक्वल हो जाएं, कौन कौन, एम वन बराबर एम टू बराबर एम थ्री, देन उस कंडीशन में देखिए क्या आ जाएगा, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन सी एफ क्या आ जाएगा, c one plus c two x plus c three x square into e की power m three x plus dot dot c n e की पावर एम एन एक्स। तो सीधी सीधी बात है, जैसे कि भाई दो रूट इक्वल थे तो ये आ गया, अब कितने रूट इक्वल हो गए, तीन, तीन इक्वल हो गई तो पहले तो सी वन आया, फिर कितना सी टू एक्स आया, फिर एक पावर और बढ़ गई, तो इसी तरीके से चार रूट, पाँच रूट, दस रूट, सौ रूट जितने भी हो इक्वल हो सकते हैं। ठीक है, तो इसी तरीके से बढ़, भाई मान लीजिए चार रूट इक्वल हो गए, हो जाएँ, कितने रूट इक्वल हो जाएँ, चार रूट, तो चार रूट इक्वल हो जाएंगे तो क्या जाएगा, चार रूट इक्वल हो जाएंगे तो ये आ जाएगा c one plus c two x plus c three x square plus c four x cube into e की पावर एम वन एक्स। ठीक है, यहाँ एम वन एक्स लिख दो या एम टू एक्स लिख दो या एम थ्री एक्स लिख दो, क्योंकि तीनों के तीनों कैसे हैं, बराबर हैं, बराबर हैं तो तीनों के तीनों बराबर हैं, m one m two m three कुछ भी लिख दो, चलो हमने एम वन ही लिख दिया। ठीक है, तो ये केस सेकंड, जब इक्वल रूट होंगे, किसके इक्वल रूट होंगे, ऑक्सिलरी इक्वेशन के इक्वल रूट होंगे, तो सी एफ यानी कि कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन, ठीक है, इनसे निकालेंगे चार पाँच दस सौ पचास कितने भी इक्वल हो जाएं, तो इसी तरीके से इन पावर को बढ़ाते हुए चले जाएंगे। वैसे क्वेश्चन में तो तीन रूट से ज़्यादा इक्वल आएंगे नहीं, आएंगे भी तो कर सकते हैं। ठीक है, तो तुम लोग इनको नोट करिए इसके बाद। ठीक है, दो केसेस और हैं इसमें, केस थर्ड और केस फोर करेंगे इसके बाद। ठीक है, तुम लोग पहले इनको नोट करिए जल्दी, इसके बाद हम केसेस थर्ड, केस थर्ड और केस फोर पढ़ेंगे। चलिए तो केस थर्ड देखिए। चलिए तो इसके बाद नेक्स्ट केस देखिए, case number third, auxiliary equation having complex roots. यदि ऑक्सिलरी इक्वेशन कैसे रूट्स रखती है, ठीक है, कॉम्प्लेक्स रूट्स रखती है। कॉम्प्लेक्स यानी कि देखिए क्या, let let the roots, let the two roots of the auxiliary equation be complex से कह सकते हैं क्या, alpha plus minus i beta. तो कैसे रूट्स हैं ये, दो रूट्स हैं ऑक्सिलरी इक्वेशन के, कैसे रूट्स हैं ये, कॉम्प्लेक्स रूट्स हैं। देन उस कंडीशन में देखिए सी एफ किसके बराबर होता है, सी एफ बराबर होता है ई की power alpha x into c one cos beta x plus c two sine beta x. ये लिख लीजिए, या ये लिख लीजिए सी एफ बराबर सी वन ई की power alpha x sine ठीक है, beta x plus c two, या क्या भी लिख सकते हैं, सी एफ बराबर सी वन ए की power alpha x cos beta x plus c two. इन तीनों में से कोई सा भी आंसर में लिख दीजिए। ठीक है, ये लिख सकते हैं यदि कॉम्प्लेक्स रूट्स हैं, या कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन ये लिख सकते हैं, या ये लिख सकते हैं, तीनों में से कोई सा भी एक लिख सकते हैं। ठीक है, इसके बाद केस नंबर फोर देखिए। Case number four, auxiliary equation having irrational roots. कोई ऑक्सिलरी इक्वेशन कैसे रूट्स रखती है, ठीक है, इरेशनल रूट्स रखती है। तो इरेशनल रूट्स देखिए क्या हो सकते हैं, let the roots of the auxiliary equation are alpha plus minus root beta. तो कैसे रूट्स हैं ये हमारे, इरेशनल, इरेशनल यानी कि अपरिमेय। देन उस कंडीशन में देखिए सी एफ किसके बराबर आएगा, लगभग कुछ ऐसा ही होगा। ठीक है, ए की power alpha x c one, बस हाइपरबोलिक आ जाएगा, और यहाँ रूट बीटा है तो कितना आ जाएगा, root beta x plus c two sine hyperbolic under root beta x. और सी एफ को ये लिख सकते हैं सी वन ए की power alpha x sine hyperbolic under root beta x plus c two, और क्या लिख सकते हैं सी एफ बराबर सी वन ए की power alpha x cos hyperbolic under root beta x plus कितना सी टू। तो ये हमारा केस नंबर कौन सा हो गया, केस नंबर फोर हो गया ये। ठीक है, तो चलिए इन केसेस को सभी नोट कर लीजिए। ठीक है, इसके बाद एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो ये हमारे मेथड थे। ठीक है, क्या निकालने के मेथड है, क्या निकालने के केसेस थे हमारे कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन। ठीक है, जो सॉल्यूशन होता है, इक्वेशन होती है, उसका जो सॉल्यूशन मैंने तुम्हें बताया था जनरल सॉल्यूशन, y बराबर कितना होता है, C F plus P I. ठीक है, तो अभी हमारी पहली एक्सरसाइज में जो पर्टिकुलर इंटीग्रल निकलता है वो राइट हैंड साइड से निकलता है, जो इक्वेशन दी हुई होती है क्यू बराबर कोई फंक्शन एक्स का होता है वहाँ पे। तो अभी जो हमारी एक्सरसाइज फर्स्ट में है केवल उसमें राइट हैंड साइड सभी की जीरो दे रखी है, तो उसमें पर्टिकुलर इंटीग्रल सभी के जीरो होंगे। तो अभी मैंने तुम्हें जो बताया क्या निकालना बताया, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन निकालना बताया। तो कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन के ये केसेस हैं। तो पहली एक्सरसाइज में हमें कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन ही निकालने की जरूरत पड़ेगी, सी एफ ही निकालने की जरूरत पड़ेगी। जो पर्टिकुलर इंटीग्रल होंगे वो कैसे होंगे, जीरो होंगे। ठीक है, तो आसान सी एक्सरसाइज है। तो चलिए एक्सरसाइज नंबर फर्स्ट स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो इसको नोट करिए, एक्सरसाइज नंबर फर्स्ट स्टार्ट करते हैं। चलिए तो एक्सरसाइज फर्स्ट देखिए, और एक्सरसाइज फर्स्ट में पहला क्वेश्चन देखिए। ठीक है, जैसे कि हमारा चैप्टर है तो ठीक है, linear differential equation with constant coefficient. तो ये हमारी लीनियर Differential Equation है। क्यों लीनियर है ये? क्योंकि इसमें जो डेरिवेटिव है, किसका डेरिवेटिव है, डिपेंडेंट वेरिएबल। डिपेंडेंट वेरिएबल कौन है इसके अंदर, y, और इंडिपेंडेंट वेरिएबल कौन है, x। तो इसका डेरिवेटिव और ये डेरिवेटिव और खुद डिपेंडेंट वेरिएबल, खुद डिपेंडेंट वेरिएबल और उनके डेरिवेटिव की डिग्री कितनी है इसमें वन है, और उनकी जो कोफिशिएंट यानी कि गुणांक हैं वो कैसे हैं, कांस्टेंट है। तो इसीलिए हम इस Differential Equation को क्या कहते हैं, linear Differential Equation with constant coefficients. ठीक है, तो चलिए इसको सोल्व करना, solve the following Differential Equation। In Differential Equation को हमें सोल्व करना, तो चलिए इसको सोल्व करते हैं। तो इसको सोल्व करने के लिए मैंने तुम्हें बताया था d y d upon d x को किससे डिनोट करते हैं, डी से डिनोट करते हैं। D two upon d x square को किससे डिनोट करते हैं, डी स्क्वायर से डिनोट करते हैं। ठीक है, तो ये देखिए क्या आ जाएगा यहाँ पे, d square y plus a plus b into d into y plus a b y बराबर ज़ीरो। ठीक है, तो इसमें y कॉमन आ रहा, तो y कॉमन आ जाएगा, तो देखिए क्या बच जाएगा यहाँ से, d square plus a plus b, ठीक है, a plus b into d plus कितना ए बी, बाहर कितना आ जाएगा, बाहर कितना आ जाएगा बोलिए, y आ जाएगा, और इक्वल टू किसके, जीरो के। इसके बाद हम इसकी ऑक्सिलरी इक्वेशन निकालते हैं। ठीक है, तो ऑक्सिलरी इक्वेशन बोलिए इसकी क्या होती है, auxiliary equation is, auxiliary equation के लिए d की जगह m रख देते हैं। ठीक है, d की जगह m रख देते हैं, तो ऑक्सिलरी इक्वेशन बोलिए क्या आ जाएगी यहाँ से, m square plus a plus b into m plus a b बराबर ज़ीरो। वाई को छोड़ देते हैं, इसमें रख देते हैं और इसे ज़ीरो के बराबर रख देते हैं। तो ये क्या आ गई हमारी ऑक्सिलरी इक्वेशन आ गई। तो इसको सोल्व करिए, यहाँ से m के मान निकालिए, m के मान निकालिए, चलिए इसकी गुना कर लो, तो ये हो जाएगा कितना, m square plus a m plus b m plus a b equal to zero. Common बोलना यहाँ से m कॉमन आ जाएगा, m कॉमन आ जाएगा तो m प्लस ए ना बचेगा, यहाँ से कॉमन लो, b कितना बच जाएगा, m plus a equal to zero, दोनों से कॉमन m प्लस ए आ जाएगा, m प्लस ए बाहर आ जाएगा तो क्या बच जाएगा, m प्लस बी बच जाएगा, m प्लस कितना b बराबर किसकी, जीरो की। तो यहाँ से m की वैल्यू आ जाएंगी, दो वैल्यू आ जाएंगी, बोलिए क्या क्या जाएगा यहाँ से, m equal to minus a आ जाएगा और m equal to minus b आ जाएगा। तो दोनों जो रूट्स हैं इसके कैसे हैं, अलग अलग हैं, डिफरेंट हैं, डिस्टिंक्ट हैं। तो भिन्न भिन्न के लिए सी एफ बताइए, क्या बताया था मैंने तुम्हें, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन बोलिए क्या बताया था, केस फर्स्ट था हमारा सी वन ई की पावर एम वन एक्स, ठीक है, तो यानी कि माइनस का कितना ए एक्स प्लस कितना सी टू ई की पावर माइनस की बी एक्स। पर्टिकुलर इंटीग्रल निकालेंगे, इसके बाद पी आई निकाल लेंगे, तो particular integral right hand side से निकलता है, तो इसमें सभी जीरो आएंगे। ठीक है, तो सॉल्यूशन बोल दीजिए, solution of given Differential Equation, solution of given differential equation is, बोलिए क्या है सॉल्यूशन, y बराबर कितना होता है C F plus P I complementary function plus particular integral. मान रख दीजिए y equal to C F का मान बोलो सी वन ई की power minus a x plus C two e की पावर माइनस की b x particular integral zero. तो यही आंसर आ गया इसका। तो बेहद आसान क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए सभी इसको नोट करिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को सभी नोट करिए, इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन नंबर चलिए इसके बाद हम थर्ड करेंगे, टू को खुद करना। तो इसके बाद तुम क्वेश्चन नंबर चलिए थर्ड देखना। चलिए तो थर्ड क्वेश्चन देखिए, बुक में देखिए क्या दिया थर्ड क्वेश्चन। चलिए तो क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, सोल्व द Differential equation. इस Differential इक्वेशन को हमें सोल्व करना, तो चलिए इसको सोल्व करते हैं। तो इसमें लिख लेंगे इसको डी क्यूब प्लस कितना सिक्स डी स्क्वायर प्लस कितना यहाँ पे थ्री डी हो जाएगा माइनस के टेन, वाई को बाहर ले लीजिए, वाई बराबर कितना आ जाएगा जीरो के बराबर आ जाएगा ये, ठीक है। तो अब हम इसकी ऑक्सिलरी इक्वेशन निकाल लेंगे। तो ऑक्सिलरी इक्वेशन के लिए डी की जगह क्या रख देते हैं, एम रख देते हैं। तो इसकी ऑक्सिलरी इक्वेशन बोलिए, ऑक्सिलरी इक्वेशन इज बोलिए कितना, m cube plus six m square plus three m minus ten बराबर जीरो। तो कितने डिग्री की इक्वेशन है ये, तीन डिग्री की इक्वेशन है, तीन डिग्री की इक्वेशन है। तो एम की कितनी वैल्यू आएंगी यहाँ से, तीन वैल्यू आएंगी। चलिए तो एम की वैल्यू देखिए क्या क्या आ जाएगी यहाँ से। एम की वैल्यू देखिए कैसे निकालेंगे यहाँ से, एम बराबर देखना इसको कौन सेटिस्फाई कर रहा है, एम की वैल्यू देखिए इसको कौन सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। एम बराबर कौन सेटिस्फाई करेगा इसको, वन सेटिस्फाई करेगा। तो एम बराबर वन सेटिस्फाई करेगा तो एम माइनस वन से इसको हमें भाग देना पड़ेगा। तो एम माइनस देख लो वन रख के, यदि वन रखेंगे या वन सिक्स सेवन सेवन और three ten, ten minus ten zero, ठीक है। तो एम बराबर वन सेटिस्फाई कर रहा है, एम बराबर वन इसको सेटिस्फाई कर रहा तो एम माइनस वन इसका एक फैक्टर होगा, तो इसलिए एम माइनस वन से इसको भाग दे देंगे। तो यहाँ कितना एम क्यूब प्लस कितना सिक्स एम स्क्वायर प्लस कितना थ्री एम माइनस के कितना टेन, भाग दे दीजिए। किससे भाग देंगे, एम स्क्वायर से भाग दे दीजिए, क्योंकि एम क्यूब बनाना तो एम स्क्वायर से भाग दे दीजिए। तो बोलना यहाँ पे कितना हो जाएगा, ये एम क्यूब हो जाएगा, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे माइनस के एम स्क्वायर हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, घटा दीजिए, minus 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 plus cancel हो जाएगा, ये सेवन एम स्क्वायर बच जाएगा प्लस के कितना थ्री एम। अब देखिए कितनी बार चलानी है इसमें, सेवन एम बार चलानी, प्लस के कितना सेवन एम गुना करना इसमें सेवन एम स्क्वायर माइनस के सेवन एम, घटाना इसको घटा दीजिए, माइनस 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 प्लस हो जाएगा, कट जाएगा, सात और तीन दस एम बचेगा, माइनस कितना दस, कितनी बार चलेगी, दस बार ही चलेगी, दस से गुना करेंगे तो दस एम माइनस दस, ठीक है। तो देखिए एक तो फैक्टर कौन आया इसका, एम माइनस वन और फिर कितना m square plus seven m plus ten equal to zero. इसकी भी फैक्टर कर लीजिए, पाँच दूनी दस, पाँच और दो सात, तो बताइए क्या क्या आ जाएंगे इसके, ठीक है, m प्लस दो एम प्लस फाइव आ जाएंगे ना इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। तो ये इसके फैक्टर आ गए। तो m की वैल्यू निकालो, यहाँ से क्या क्या आ जाएगी, m की वैल्यू वन आ जाएगी, यहाँ से बोलो माइनस के टू आ जाएगी, यहाँ से देखिए माइनस के फाइव आ जाएगी। तो सारी वैल्यू कैसी है यहाँ पे, अलग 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 है, तो कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन बोलिए क्या आ जाएगा, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन आ जाएगा सी वन ए की पावर एक्स हो जाएगा प्लस सी टू ए की पावर माइनस के टू एक्स हो जाएगा प्लस सी थ्री ए की पावर माइनस के फाइव एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो वो तो रफ वर्क है, उसको भी चलो लिख लेना यदि तुम्हें नहीं आता ही करना, इसको भी कर लेना नोट। अब इसके बाद पर्टिकुलर इंटीग्रल बताइए, पी आई बताइए, पर्टिकुलर इंटीग्रल बराबर कितना आ जाएगा, ज़ीरो, ज़ीरो आ जाएगा। तो solution of given differential equation, solution of given differential equation is, बोलिए क्या है, ठीक है, सॉल्यूशन बता दीजिए क्या आ जाएगा इसका, y equal to, y equal to C f plus P I आ जाएगा, y equal to C f plus कितना आ जाएगा, पर्टिकुलर इंटीग्रल आ जाएगा। तो y equal to C f ये रहा हमारा, सी वन ए की power x plus C two e की power minus two x plus C three e की पावर माइनस फाइव एक्स और पर्टिकुलर इंटीग्रल ज़ीरो। तो ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है। आसानी क्वेश्चन है, बेहद आसान क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए इसको भी जल्दी से नोट करिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हमारा थर्ड हो गया, टू तो आसानी है, हो जाएगा वो। इसके बाद आगे के क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। जल्दी से तुम लोग इसको पहले नोट कर लीजिए।
चलिए इसके बाद तो फाइव क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, ठीक है। तो फाइव भी वैसे आसान ही है, चलिए देखिए फिर भी। देखो जो कंप्लीट कोर्स एप्लीकेशन पर होगा, ये केवल कोई कोई वीडियो आएगी, जैसे ये चैप्टर स्टार्ट हुआ है तो ये वीडियो तुम्हारे यूट्यूब पर आ जाएगी, ठीक है। बाकी आगे की वीडियो यूट्यूब पर नहीं आएंगी, तो इसलिए जिसको भी सारी वीडियो देखनी हो, पेड कोर्स लेना हो, तो वो सभी एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे Pcm guru, ठीक है। और एप्लीकेशन का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं या सीधे जाके प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये पेड कोर्स लेने के लिए आप इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे nine six nine zero two two four four eight eight पे, ठीक है। तो ये चैप्टर स्टार्ट हुआ तो ये वीडियो ही केवल यूट्यूब पर आएगी, इससे पहले का जो सारा कोर्स है वो एप्लीकेशन पे कंप्लीट हो चुका। Chapter-4 से जो पहले सभी चैप्टर्स हैं वो कंप्लीट करा दिए, ठीक है। और वो सभी वीडियोस एप्लीकेशन पे अवेलेबल हैं, उनको कभी भी देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर करेंगे, कौन सा फाइव क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव देखो, आसान ही क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है। सबसे पहले क्या करेंगे हम इसमें, इसकी ऑक्सिलरी इक्वेशन निकाल लेंगे। तो ऑक्सिलरी इक्वेशन बोल दीजिए इसकी, auxiliary equation is m cube minus four m square plus five m minus two बराबर ज़ीरो। इसके फैक्टर करिए, ठीक है। इसके फैक्टर देखिए, m बराबर वन टू थ्री रख के देखो इसमें। चलो पहले वन रखेंगे तो यहाँ से एक, यहाँ से पाँच और एक छः, चार और दो छः, छः माइनस छः जीरो। तो m बराबर वन सेटिस्फाई कर रहा, तो किससे भाग देना पड़ेगा, जैसे अभी हमने क्वेश्चन किया m माइनस वन से इसको भाग करना पड़ेगा, तो m माइनस वन से भाग कर दीजिए। चलिए बोलिए क्या आ जाएगा यहाँ से, m cube minus four m square plus के फाइव एम माइनस के टू। कितनी बार चलेगी बोलिए, एम स्क्वायर बार चलेगी, तो एम स्क्वायर बार बता दीजिए क्या आ जाएगा यहाँ से, एम क्यूब आ जाएगा माइनस के एम स्क्वायर आ जाएगा, घटा दीजिए माइनस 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 प्लस कट जाएगा, माइनस की प्लस की माइनस के कितने बच जाएंगे, थ्री एम स्क्वायर बच जाएंगे। किसको उतार लीजिए, फाइव एम। अब बताइए कितनी बार चलेगी, थ्री एम बार चलेगी ना, थ्री एम बार चलाना इसमें गुणा करना माइनस की थ्री थ्री थ्री, Three m square minus minus plus three m subtract कर दीजिए, माइनस माइनस प्लस माइनस कट जाएगा, घटाना इसको टू एम बचेगा, टू एम माइनस टू बचेगा, कितनी बार चल जाएगी, टू एम चाहिए तो किससे गुना करनी पड़ेगी, टू से, तो बोल दीजिए कितना आ जाएगा, टू एम माइनस टू आ जाएगा, घटाएंगे तो ज़ीरो आ जाएगा। तो इसका एक फैक्टर बताइए यहाँ कितना आया, एम माइनस वन, फिर बाकी क्या बचा, m square minus three m plus two बराबर कितना, ज़ीरो। इसके भी फैक्टर कर लीजिए, एम माइनस वन दो एकम दो, दो और एक तीन हो जाएगा, एम स्क्वायर, ठीक है, तो two m minus m plus two equal to zero, factor कर दीजिए इसकी, m minus one, m common ना, एम कॉमन तो कितना, m minus two minus one common, m minus two equal to zero, m minus two बाहर ले लेंगे, एम माइनस वन तो है ही, एम माइनस टू बाहर आ जाएगा, एम माइनस टू बाहर आ जाएगा तो एम माइनस वन बचेगा बराबर कितना, ज़ीरो। तो एम की दो वैल्यू एक जैसी आ जाएंगी, एम बराबर वन आ जाएगा, वन आ जाएगा और कितना आ जाएगा, टू के बराबर आ जाएगा। तो दो वैल्यू एक जैसी हैं और एक कैसी है यहाँ पे, डिफरेंट है। तो सी एफ बोलिए, complementary function c one plus c two x into e की पावर एक्स प्लस इसके लिए बताइए कितना, सी थ्री ई की पावर कितना, टू एक्स। तो ये किसकी वैल्यू आ गई यहाँ से, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन की वैल्यू आ गई, ठीक है। भाई दो रूट कैसे हैं, एक जैसी, तो केस कौन सा लगेगा यहाँ पे, सेकंड वाला। तो सेकंड वाले मैंने तुम्हें बताया था जब दो रूट एक जैसे हों तो c one plus c two x और ई की पावर कितना एक्स, और यहाँ से कितना सी थ्री ई की power two x. Particular integral कितना इसका, ज़ीरो, पर्टिकुलर इंटीग्रल कितना, ज़ीरो। पी आई जो है भाई राइट हैंड साइड क्या है, ज़ीरो है, तो इसीलिए पर्टिकुलर इंटीग्रल कितना आएगा, ज़ीरो आएगा। Solution of given differential equation, solution of given differential equation y equal to C F plus कितना पी आई। तो सी एफ का मान बताना, सी एफ का मान बोलिए यहाँ से c one plus c two x e की पावर कितना x plus c three e की पावर टू एक्स, ठीक है। तो ये इसका आंसर आ गया, क्वेश्चन नंबर फाइव हो गया। तो सभी आसानी क्वेश्चन है, नोट करिए इसको, ठीक है, जल्दी से नोट करिए इसको।
चलिए जल्दी से इसको कर लीजिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, क्वेश्चन नंबर चलिए सिक्स करते हैं इसके बाद। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखो क्या दिया इसमें, इसको लिख लेंगे हम डी स्क्वायर नहीं डी की power four plus two D cube minus three D square minus four D plus four, बाहर कितना आ जाएगा वाई और बराबर कितना ज़ीरो। इसकी ऑक्सिलरी इक्वेशन बोलिए क्या आ जाएगी, ऑक्सिलरी इक्वेशन इज डी की power four plus two D cube minus three D square minus four D plus four. Auxiliary equation में एम तो रखा ही नहीं, कितना रखना डी की जगह तो एम रखना। ऑक्सिलरी इक्वेशन में डी की जगह क्या रखते हैं, एम रखते हैं। तो अब बोलिए एम की power four plus two M cube minus three M square minus four M plus four equal to zero. ठीक है, इसके फैक्टर करिए, इसके फैक्टर देखिए कैसे होंगे। कितने डिग्री का क्वेश्चन है ये, चार डिग्री का। चलिए इसको भी रिमाइंडर थ्योरम शेषफल प्रमेय से ही करेंगे, ठीक है। रिमाइंडर थ्योरम से कैसे करेंगे, तो ये देखिए m बराबर वन सेटिस्फाई कर रहा है क्या इसको, दो और एक तीन चार सात चार तीन सात, ठीक है, सेटिस्फाई कर रहा है। तो इसको भाग दे दीजिए, किससे किससे भाग दे दीजिए, m माइनस वन से ही भाग दे दीजिए। तो m की power four plus two M cube plus two M cube minus three M square minus four M plus कितना फोर, कितनी बार मारनी चलेगी इसमें, एम क्यूब बार ना, एम क्यूब बार चला दीजिए। तो बताना कितना बच जाएगा यहाँ से, एम की power four minus M cube घटा दीजिए, माइनस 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 प्लस कट जाएगा, three M cube minus three M square, कितनी बार चलेगी प्लस की थ्री एम स्क्वायर बार चलेगी। तो बोलना थ्री एम स्क्वायर माइ नहीं थ्री एम क्यूब आएगा ना, थ्री एम क्यूब इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस की थ्री एम स्क्वायर, ठीक है, घटा दीजिए, घटाएंगे तो माइनस और माइनस माइनस प्लस, ये भी कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, तो आगे से उतार लीजिए, कितना उतारना पड़ेगा, माइनस के फोर एम माइनस नहीं प्लस फोर, कितनी बार चलेगी माइनस की फोर बार, चलाना ज़रा इसमें कितना आ जाएगा माइनस की फोर एम माइनस के फोर एम प्लस के फोर, ठीक है, तो पूरा पूरा कट जाएगा। तो देखिए क्या बचेगा यहाँ से, एम माइनस वन तो है ही है ना, वहाँ से बोलिए एम क्यूब प्लस कितना three m square minus four बराबर ज़ीरो। इसके भी फैक्टर कर दीजिए, तीन और एक चार, चार माइनस चार ज़ीरो, तो एम बराबर वन से एम माइनस वन से इसको भी भाग दे दीजिए। किससे भाग दे दीजिए, एम माइनस वन से। तो एम माइनस वन से भाग देंगे, किसको भाग देंगे, एम क्यूब प्लस कितना थ्री एम स्क्वायर माइनस कितना फोर। चलिए कितनी बार चलेगी इसमें, एम स्क्वायर बार एम क्यूब आ जाएगा माइनस एम स्क्वायर आ जाएगा, घटा दीजिए, माइनस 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 प्लस कट जाएगा, यहाँ से प्लस के कितने बच जाएंगे, फोर एम स्क्वायर बच जाएंगे, है ना, कितने बच जाएंगे, फोर एम स्क्वायर। ठीक है, तो इसमें बताना कितना बचेगा, यहाँ से चलाना कितना, एम क्यूब बचेगा ना, इसके इसमें गुना करेंगे कितना बचेगा। ठीक है, तो ये जो बचेगा कितना, एम स्क्वायर और माइनस कितना है वहाँ पे, कितना उतार लेंगे फोर, क्योंकि एम वाली वैल्यू तो है ही नहीं इसमें। तो कितनी बार चलानी पड़ेगी इसमें, ज़रा देखिए, इसमें चलाइए तुम प्लस के फोर बार, फोर बार चलाएंगे तो कितना आ जाएगा, four m square minus four. ठीक है, तो ये आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर है हमारा कौन सा, ये सिक्स क्वेश्चन है ना। ठीक है, फोर एम बार चलेगी ये तो। भाई यहाँ से हमें कितना चाहिए था, एक मिनट ज़रा ध्यान देना है, यहाँ पे यहाँ तक कर लिया था ना हमने, इसमें एम वाली टर्म तो नहीं है, इसमें हम इसकी मल्टीप्लाई करेंगे, वो फोर एम से करनी थी ये तो, तभी तो फोर एम स्क्वायर आएगा। तो कितना आ जाएगा यहाँ से, फोर एम स्क्वायर, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस के कितना, फोर एम। ठीक है, सब्ट्रैक्ट करिए अब, माइनस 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 प्लस, यहाँ से कितना फोर एम, ऊपर से कितना उतार लेंगे माइनस के फोर। अब बताइए कितनी बार चल जाएगी, अब चल जाएगी फोर बार, फोर एम माइनस फोर। ठीक है, अब सही हो जाएगा। ठीक है, तो बोलिए कितना, एम माइनस वन तो है ही ये, वहाँ से इसका एक फैक्टर क्या मिला, एम माइनस वन मिला, और आगे से बोलो कितना, m square plus four m plus four बराबर ज़ीरो, इसके भी फैक्टर हो जाएंगे। ठीक है, यहाँ से तो एम माइनस वन का होल स्क्वायर बन जाएगा, यहाँ से बोलो, यहाँ से एम प्लस टू का होल स्क्वायर बन जाएगा, ये एम प्लस टू का होल स्क्वायर बराबर ज़ीरो। एम की वैल्यू निकाल लो, एम बराबर वन आ जाएगा, वन आ जाएगा, यहाँ से माइनस टू आ जाएगा, और यहाँ से भी कितना आ जाएगा, माइनस के टू आ जाएगा। अब हम क्या निकाल लेंगे, इसका सी एफ निकाल लेंगे। ठीक है, तो चलिए इतना नोट करिए, इसके बाद मैं आगे उधर मिटा के उधर करूँगा, जल्दी से तुम लोग इतना नोट करिए।
चलिए तो आगे देखिए, सी ए बोलना, दो वैल्यू एक जैसी हैं, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन, इसके लिए बोलना पहले c one plus c two x e की पावर ई की पावर एक्स प्लस इसके लिए बोलना c three plus c four x into e की पावर कितना आएगा माइनस के टू एक्स। पर्टिकुलर इंटीग्रल किसके बराबर आएगा, राइट हैंड साइड तो जीरो ही है, तो सोल्यूशन बोल दीजिए of given differential equation, of given differential equation is y बराबर कितना, complementary function plus particular integral. तो चलिए बता दीजिए क्या आ गया, c one plus c two x into e की power x plus c three plus c four x e की पावर माइनस की टू एक्स। तो ये इसका आंसर आ गया, ठीक है। तो चलिए इसको कंप्लीट कर लीजिए, बाकी हम जो आगे की क्लास आएंगे सब एप्लीकेशन पर आएंगे, जिसको भी एप्लीकेशन पर कोर्स लेना हो वो सभी अपनी फ़ीस सबमिट कराइए, ठीक है। तो फ़ीस सबमिट कराने के लिए आप इस नंबर पर व्हाट्सअप मैसेज करिए nine six nine zero two two four four eight eight, ठीक है। तो और बाकी कोई अभी क्लास आएगी नहीं इसकी nd year की, अब जो क्लास चलेंगी इसके आगे की जो भी क्लास होंगी सभी एप्लीकेशन पर होंगी और लाइव क्लासेस होती हैं, एप्लीकेशन पर लाइव क्लासेस होती हैं और वो चार बजे, ठीक है, एप्लीकेशन पे लाइव चलती हैं। कोई भी प्रॉब्लम है सभी साथ के साथ पूछ सकते हैं। तो चलिए जिसको भी जुड़ना हो अपनी फ़ीस सबमिट कराइए, इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करिए फ़ीस जमा कराने के लिए। बाकी चलिए नेक्स्ट टर्न पे करते हैं, ठीक है। और इसके जो बाकी क्वेश्चंस हैं वो करके देखना, बाकी नेक्स्ट टर्न पे।